रानुचिरिया का बेटा कूकू अपने दोस्तों से मिलकर बाते कर रहा था दोस्तो इस बार मेरे जनम दिन पर मैं तुम सब को बुलाऊंगा और हम सब मिलकर मेरे जनम दिन का केक काटेंगे हाँ हाँ जैसे मेरे जनम दिन पर हम सबने मिलकर कितना इंजवाए किया था पीछे चिलका बेटा कीकी बैठा ये सारी बाते सुन रहा था अरे जनम दिन तो मेरा भी आने वाला है क्या मैं भी इन सब को दावत दे दूँ के मेरे जनम दिन पर जरूर आना फिर कीकी कुकु और उसके दोस्तों के पास जाता है और कहता है दोस्तों मेरा जनम दिन आने वाला है तुम लोग जुरूर आना अरे अरे हम तुम्हारे जनम दिन पर नहीं आएंगे मा ने कहा है चील बुरी होती है चील हमें नुकसान पहुचा सकती है और तुम चील के बेटे हो हम तुम्हारे जनम दिन पर बिल्कुल नहीं आएंगे दोस्तो मेरी मा बुरी नहीं है मेरी माँ बच्ची हो गई है तुम लोग जरूर आना मैं तुम लोगों को दावत दे रहा हूँ हमें ऐसी दावत की कोई जरूरत नहीं है जिस दावत में हमारे जान को खत्रा हो चील का बेटा उदास हो जाता है और अपनी माँ के पास चला जाता है माँ माँ आपकी वज़ा से मेरे जनम दिन पर कोई नहीं आता आप चीडिया के बच्चों को क्यों खा लेती है आप बाकी परिंदों के बच्चों को क्यों खा लेती है मेरा कोई दोस्त नहीं है मेरा भी दिल करता है मेरे दोस्त हो मैं उनके साथ मिलकर अपना जनम दिन मनाऊं बेटे हम लोग चील हैं और हम चील पहाडों पर अपनी ही दुनिया में रहते हैं मां पर मुझे आपकी दुनिया में नहीं रहना मुझे बाकी परिंदों की तरहां अपनी जिनी है वो कितने खुश है और मैं अकेला हूँ, मेरा कोई दोस्त नहीं है बेटे तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ न मा, आपको पता है, मैंने आज दावत दी थी चिडिया के बेटे को लेकिन उसने आने से मना कर दिया, उसने कहा के तुम्हारी मा बहुत बुरी है मेरे बेटे, फिकर ना करो, मैं तुम्हारे लिए जंगल के परिंदों को बुला कर ले कराऊंगी उधर कूकू, अपनी मा चिडिया को सारी बात बताता है मा, आज मैं जंगल में बेटा हुआ था, तो उधर चील का बेटा आया अवे चील का बेटा, उसने तुम्हें नुकसान तो नहीं पहुचाया ना मा, उसने मुझे और मेरे दोस्तों का कहा, कि हम उसके जनम दिन पर आएं बेटे, चील बहुत बुरी होती है, वो हमें नुकसान पहुचा सकती है, उससे बच कर रहा करो जी हाँ मा, मैंने उसके बेटे को यही कहा है, और फिर वो रोता हुआ वहां से जला गया दूसरी तरफ चील अपने बेटे की जिद के आगे मजबूर होकर जंगल के जानुरों को अपने बेटे की जनम दिन की दावत देने के लिए आ जाती है कालू, ओ कालू, दर्वाजा खोल, देख कौन आया है कालू बाहर आता है चील जी, आप यहां पर क्या कर रही है कवे होसला करो, डरो नहीं, डरो नहीं मेरी बास सुनो मुझे नहीं खाना, मा मैं बहुत जादा बुड़ा हो चुका हूँ मेरे अंदर तो गोश्ट भी नहीं बचा, मा मा मुझे नहीं खाना, मुझे नहीं खाना कवे मैं तुम से गुजारिश करती हूँ आज शाम मेरे बेटे कीकी का जनम दिन है तो तुम अपने बीवी और बच्चे के साथ मेरे बेटे के जनम दिन पर जरूर आना हाँ हाँ ठीक है ठीक आजाओंगा अभी आप जाएं मुझे आप से बहुत जादा डर लग रहा है फिर चील वहां से चली जाती है कालू कवा घर में जाता है तो गोरी कवी अपने बेटे जगु को लेकर अलमारी के पीछे पहले ही छुपी होती है क्या कहा चील ने उसने परिश करके गई है वो मुझ से के मेरे बेटे के जनम दिन पर जरूर आना क्या तुमने हां कह दी उसे और क्या हां तो मैंने कहनी थी लेकिन जाओंगा नहीं मैं हां हां मैं भी नहीं जाओंगी और ना मेरा बेटा जाएगा इसी बहाने वो हमें बुलाएगी और अपनी द जाती है दर्वाजा खोलो चिडिया ममा घर पर नहीं है मैं अकेला हूं घर पर हाँ बेटे दर्वाजा खोलो मुझे बात करनी है नहीं नहीं माने कहा था दर्वाजा नहीं खोलना मा घर आ जाएंगी ना तो उसके बाद ही दर्वाजा खोलूंगा मैं ठीक है बेटे लेकिन म मेरे बात सुन लो मेरे बेटे के जनम दिन पर जरूर आना आज शाम मेरे बेटे कीकी का जनम दिन है ठीक है मैं मां को बता दूंगा आप भी यहां से जाएं मुझे डर लग रहा है मां बताएं क्या हुआ क्या सारे प्रिंदे मेरे जनम दिन पर आएंगे क्या बेटे दावत तो मैं सब को दे कर आई हूं लेकिन ना किसी ने हां कहा ना किसी ने ना कहा वो तो मुझसे बहुत जादा डर गए थे मा पता नहीं परिंदे आप से क्यूं डरते हैं आप तो अब बहुत जादा अच्छी हो गई हैं अब तो आप किसी चिडिया के बच्चे को खाती भी नहीं है हाँ बेटे लेकिन ये माश्रा किसी को अच्छा होने ही नहीं देता शाम को चील अपने बेटे के जनम दिन के लिए एक बड़ा सा केक ले आती है चील पूरे घर को गुबारों से सजा देती है चील और कीकी घर के बाहर बैट जाते हैं और परिंदों का इंतजार करने लगते हैं माँ काफी देर हो गई कोई भी नहीं आया लगता है आप दावत ही नहीं दे कर आई किसी को नहीं मेरे बच्चे मैं दावत दे कर आई हूँ थोड़ी देर बाद सब आ जाएंगे तुम इंतजार करो माँ मुझसे इंतजार नहीं हो रहा मैं तो अंदर जा रहा हूँ जब कोई आएगा ना तो आप मुझे बता देना काफी देर तक चील बाहर बैठी रही और परिंदों का इंतजार करती रही लेकिन कोई भी परिंदा डर के मारे वहाँ पर ना आया माँ कोई भी मेरे जनम दिन पर नहीं आया आपने सब को दावत दी थी ना लेकिन फिर भी कोई नहीं आया कोई भी मेरी खुशियों में शामिल नहीं होना चाता मुझे बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है चिर्या बैठी कीकी की ये सारी बाते सुन लेती है अरे कीकी का तो आज सच में जनम दिन था और चील सच में सब को दावत दे रही थी और हमें लगा के चील हमें खा जाएगी बलके ये तो बहुत अच्छी हो गई है अब मैं अपने सारे दोस्तों को बुला कर लेकर आती ह थोड़ी ही देर में जंगल के सारे परिंदे इकठे होकर चील के घर आ जाते हैं कीकी बहुत जादा खुश होता है ममा ममा देखो कितने जादा सारे परिंदे आ गए आप तो सच कह रही थी सब बहुत जादा अच्छे हैं मेरी खुशियों में शामिल होने के लिए सब आ ग खुशी देखकर सारे प्रिंदे बहुत जादा खुश हो जाते हैं। शुक्रिया दोस्तो आप लोग बहुत अच्छे हैं। आप लोग आज मेरे बेटे की खुशियों में शामिल हुए। मैं आपका दिल से शुक्रियादा करती हूँ। सबस्क्राइब आज कालू कवा जंगल में खड़ा रंग बिरंगे गुबारे बेच रहा था। गुबारे ले लो गुबारे रंग बिरंगे गुबारे जो बच्चा एक बार लेकर जाएगा बार बार लेने के लिए आएगा। जल्दी जल्दी आओ, रंग बे रंगे गुबारे ले लो। जुनी ने जब कालू कवे की आवाज सुनी तो वो बहुत जादा खुश हो गया। वाओ, ये गुबारे कितने जादा खुबसूरत है। मैं अभी घर जाता हूँ और पैसे लेकर आता हूँ, फिर जादा सारे गुबारे खरीद लूँगा। नानी नानी मुझे पैसे देना, मैंने बाहर से गुबारे लेकर आने हैं, जल्दी जल्दी दे दो। हाँ हाँ बेटा ये लो पैसे लेकिन गुबारे अच्छे वाले लेकर आना फिर जूनी अपनी नानी से पैसे लेकर कालू कवे के पास जाता है अंकल जी मुझे जादा सारे गुबारे दे दो एक एक रंके एक एक गुबारे दे दे ना अरे बच्चे इतने जादा गुबारों का तुम क्या करोगे और इतने जादा सारे पैसे तुम कहां से लेकर आए हो कालू अंकल मेरी नानी आई हुई है और मेरी नानी ने मुझे ये पैसे दिये हैं देखो कितने जादा सारे हैं अब मुझे इन सब पैसों के जादा सारे गुबारे दे देना अच्छा चलो ठीक है मैं तुम्हे गुबारे दे देता हूँ पिर जूनी गूबारे खरीदने के बाद गूबारे देखकर बहुत जाधा खूश होता है रास्ते में उसे काल्व कवे का बेटा जगू मिल जाता है अरे जूनी इतने जादा सारे गूबारे ये तुम कहां से लेकर आए हो मुझे भी बता दो जग्गू ये तुम्हारे अबू बेच रहे थे अगर तुमने लेने हैं तो तुम अपने अबू से जाकर ले लो ना तो इसका मतलब है ये गुबारे हमारे ही हैं तो तुम ये गुबारे मुझे दे दो क्योंके मेरे अबू ने तुम्हें दिये हैं ना अरे अरे नहीं नहीं मैंने तुम्हारे अब्बू से पैसों के खरीदे हैं मेरी नानी ने मुझे जाद सारे पैसे दिये थे फिर मैं तुम्हारे अब्बू से ये गुब्बारे खरीद कर लेकर आया हूँ नहीं नहीं वो मेरे अबू है और मेरा हक है इन गुबारों पर तुम ये सारे गुबारे मुझे दे दो अगर तुमने मुझे ये गुबारे ना दिये तो मैंने छीन कर ले जाओंगा तुमसे जग्गू मुझे घर जानेगा मुझे अपने घर जाकर अपनी नानी को गुबारे दिखाने है फिर जग्गू जूनी की एक बात भी नहीं सुनता और जूनी के सारे गुबारे छीन कर जंगल की तरफ भाग जाता है मा आपने जूनी को पैसे क्यों दे दिये थे पता भी है वो कितना शरार्ती हो गया है हर वक्त पैसे ही मांगता रहता है अरे बेटी कुछ नहीं होता आभी तो वो छोटा बच्चा है जब बड़ा हो जाएगा तो उसे समझ आ जाएगी लेकिन मा आप भी तो थोड़े से पैसे लेकर आई हूंगी ना मेरे पास रहने के लिए अरे मेरी बेटी जो मेरा है वो तुम्हारा और जूनी का ही तो है और मेरे पास है ही कौन जिसे मैं अपनी चीज़े दूँगी थोड़ी ही देर में जूनी भागा भागा अपने घर आता है और अपनी मम्मा को सारी बात बताता है ममा ममा जगू मेरे गुबारे चीन कर ले गया मैं इतने जादा सारे गुबारे लेकर आ रहा था मेरे सारे पैसे जाया हो गए चुपो जाओ जूनी इतने जोड़ जोड़ से क्यों बोर रहे हो देखो तो नानी सोई हुई है ममा जगो मुझसे सारे गुबारे चीन कर ले गया मैंने उसके बाबा से पैसों के खरीदे थे और उसने कहा ये गुबारे मेरे बाबा ने दिये है तो इन पर हक भी मेरा ही है देखो भई अब तुम्हारे गुबारे वो चीन कर ले गया ना इसलिए मैं कहती थी जादा पैसे खर्च ना करो ना तुम्हारा कोई फाइदा हुआ और नानी के सारे पैसे भी खतम करवा दिये पर ममा नानी ने मुझे पैसे खुद ही दिये थे ना मैंने तो नानी से ये कहा था मुझे पैसे दे दो मैंने गुबारे लेकर आने है बेटा नानी महमान है और महमान से कभी पैसे नहीं मांगते तो ममा क्या मैं आप से पैसे मांग सकता हूँ हाँ हाँ बिलकुल तुम मुझे से पैसे मांग सकते हो क्योंके मैं तुम्हारी ममा हूँ तो फिर मम्मा मुझे एक बात बताएं, जब आप छोटी थी, तो आप किस से पैसे मांगती थी? जब मैं छोटी थी, तब मैं अपनी मम्मा से पैसे मांगती थी, पर तुम मुझे से ये स्वाल क्यों कर रहे हो? मम्मा अब मेरी बात पर गोर करें मैने अपनी मम्मा की मम्मा से पैसे माँए है उफ ओ जुनी तुमने तो मुझे गुच्वाए दिया बस मैं तुमसे नहीं बात करती अब जाओ यहां से देखो नानी सोही हुई है और हम कितनी दिर से बाते किये जा रहे हैं मम्मा गोरी अंटी के घर चलते हैं जगू की शकायत लगा कर आते हैं वो पिछले जंगल की तरफ भाग गया मेरे सारे गुबारे लेकर अच्छा भई चलो जब तक मैं जाओंगी नहीं तुम्हें तो चैन आए गाई नहीं गोरी बेहन आपका बेटा जगू मेरे बेटे जूनी के सारे गुबारे चीनकर भाग गया है जब वो घर ऑजाये तो उससे कहख दे ना बराए महरबानी मेरे बेटे के गुबारे वापस कर दे अरे अरे ठीक है रानो बेहन जब जगू घर आ जाएगा तो मैं से आपके घर बेज़ दूँगी तो आप उससे सारे गुबारे ले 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 ना अच्छा चलो ठीक है गोरी बेहन लेकिन मुझे एक बात बताएं ये कालू भाई इतने जाद सारे गुबारे बेचते हैं उन में से थोड़े बहुत जगू को दे दे तो वो दूसरे बच्चों से क्यू लेगा अरे कालू तो जगू को बहुत से गुबारे देता है लेकिन जगू ही ऐसा है सारे के सारे गुबारे फाड़ देता है जंगल के एक पुराने घर में जगू गुबारों के पास बैठा हुआ था ये जुनी अपने आपको क्या समझता है कि वो इन सब गुबारों से अकेला ही खेल लेगा देखो सारे गुबारे तो मैं ही लेकर आगया हूँ अब वो विचारा घर में बैठा रो रहा होगा काफी देर तक जगुच जंगल के एक पुराने घर में अकेला बैठा रहा और देखते ही देखते रात हो गई और रात को तेज और मोसलाधार बारिश शुरू हो गई ओफ ओ इस लड़के ने मुझे तंग करके रखा हुआ है इतनी तेज बरसात हो रही है लेकिन इस लड़के को इतना नहीं पता के घर आ जाओं मा परिशान होगी जबसे जूनी के गुबारे चीन कर गया है जंगल में पता नहीं कहां जाकर छुप गया फिर गोरी कवी परिशानी के आलम रानो चिडिया के पास जाती है और इसे सारी बात बताती है अरे अरे रानो बेहन ये तो बहुत जादा परिशानी की बात है चलो चलो अभी चलते है जगु को ढूंडने के लिए कितनी तेज बारिश हो रही है बिचारा बच्चा पता नहीं कहां होगा फिर रानो चिर्या और गोरी कवी जगू को ढूंडने के लिए तेज बरसाथ में जंगल की तरफ रवाना हो जाते है उधर जगू तेज बरसाथ को देख कर बुरी तरह डर जाता है और अपनी ममा को जोर जोर से आवाजे लगाने लग जाता है ममा ममा मुझे बचा लो इस तेज बरस में मर जाओंगा मुझे कितनी बुरी सजा मिली है मैंने बस गुबारे ही चोरी किये थे ना चुप चुप गोरी बेहन एक मिन्ट चुप हो ना मुझे आवाज आ रही है आस पास से जैसे कोई ये कह रहा हो हमारी मदद करो फिर रानो चिडिया और गोरी कवी पुराने घर के अंदर चली जाती है जहां पर जग्गू खड़ा होता है जग्गू तुम तुम यहां पर क्या कर रहे हो तुम्हें पता है ना ये घर कितना खतरनाक है ममा, ममा आप आगई, ममा मुझे बचा लो ममा, ममा मुझे बहुत जादा डर लग रहा था, शुकर है आप आगई मुझे बचाने के लिए अरे बेटा मैं कैसे ना आती मैं तो मा हूँ तुम्हारी लेकिन तुम्हें मेरा कोई लिहाज नहीं है तुम्ही ये नहीं मालूम कि कितनी रात हो गयी है मा परिशान होगी मा गुस्सा मत करें ना मा मा मैं उझुनी से गुबारे चिनने के बाद यहां पर आकर खेलने लग गया था और मुझे पता भी नहीं चला कि रात हो गई और तेज बरसाती शुरू हो गई फिर पानी इतना जादा था कि घर से पानी निकलने लग गया और मैं यहीं परबंद हो गया अरे जगू बेटा तुम मुझे बताते तो कि तुम्हें गुबारे चाहिए तुम्हारे अबू गुबारे बेचते हैं मैं तुम्हें तुम्हें अबू से गुबारे लेकर दे देती ना माफ कर दो ना मा माम उसे बरदाश्ट ही नहीं हुआ कि जूनी के पास इतने जादा सारे गुबारे थे हलाके मुझे ये बात तो समझ ही नहीं आई कि उसने अपनी नानी से पैसे लेकर मेरे बाबा को दिये थे बेटा चलो ठीक है अब तुम्हें समझ आ गई ना चलो मैं तुम्हें माफ करती हूँ अब हमारे साथ घर चलो देखो यहाँ पर कितनी तेज बारिश हो रही अगर तुम बीमार हो गए तो जुनी मेरे भाई मेरे प्यारे दोस्त मुझे माफ कर दो मैं आइदा कभी तुम्हारे साथ इतना बुरा नहीं करूंगा आइदा कभी भी तुम्हारी कोई भी चीज चीज चीन कर तुमसे नहीं भागूंगा फिर उस दिन के बाद से जुनी और जगुए एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन जाते हैं सबस्क्राइब तो वो मुझे हर चीज लाकर दे देते थे लेकिन अब मेरे बाबा नहीं है ना तो अब हम क्या करेंगे हमारे पास इतने पैसे नहीं है अच्छा अच्छा चलो कुछ नहीं होता मैं तो अपनी और दोस्तों के दिखाने के लिए जाती हूं मेरे ये गुडिया मेरे बाबा ने कितनी खुबसरत गुडिया मुझे तोफ़े में दी है वैसे तो गुडिया को गुडिया से खेलने का बहुत जादा शोक था लेकिन जब से बंटी चिडा इस दुनिया से गया था गुडिया के तुमाम शोक खतम हो गए थे और उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे के वो नए नए खलोने खरीच सके माँ आपको पता है आज मेरे पास चिंटी आई थी और चिंटी के पास एक खूबसूरत सी गुडिया थी चिंटी को उसके बाबा ने तोफ़े में दी है अच्छा गुडिया चलो कुछ नहीं होता मैं भी अपनी बेटी को गुडिया लेकर दूँगी जब मेरे पास पैसे जम्म हो जाएंगे नहीं ममा मुझे गुडिया की कोई जरूरत नहीं है मुझे पता है कि हमारे पास पैसे नहीं है और मैं जिद भी नहीं करूंगी कि आप मुझे गुडिया ही लेकर दे ममा आज मैं गुडिया से मिली और जब मैंने उसे अपनी ये गुडिया दिखाई तो वो बहुत साधा उदास हो गई हाँ बेटा शायद उसके पास ऐसी गुडिया नहीं होगी ना इसलिए ममा गुडिया के बाबा इस दुनिया से क्यों चले गए अरे अरे बेटा गुडिया के पापा तेज बारिश में खाना लेने के लिए बाहर गए थे और बाहर जाकर उन पर बिजली गिर गई और वो मर गए ममा तो क्या मैं गुडिया को एक गुडिया तोफ़ा दे दू वो खुश हो जाएगी ये तोफ़ा लेकर अरे बेटा तुम गुडिया के जनम दिन पर गुडिया को ये तोफ़ा दे देना वो खुश हो जाएगी ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं अरे गुडिया बेटा उट जाओ कब तक सोती रहोगी स्कूल का वक्त हो गया जल्दी जल्दी तयार हो जाओ फिर गुडिया जल्दी जल्दी उटकर स्कूल के लिए तयार हो जाती है ममा ममा मेरी टीचर रोज गुसा करती है मेरे पास बैग ही नहीं है देखे मेरी किताबे कैसे बाहर पड़ी रहती है हाँ हाँ बेटा लेकर दूंगी आज में माल्टे बेचने के लिए जाऊंगी उनसे जो पैसे मिलेंगे सबसे पहले तुम्हारा बैग ही दिल्वाऊंगी और ममा मेरे पास ना जूते हैं ना पैंसिर, रेजर, शॉपरन बस ये दो किताबे ही हैं और इनमें मैं गुजारा करती हूं सारी क्लास के बच्चे मुझ पर हसते हैं बेटा, मेरी बात को समझो, हमारी अभी मजबूरी है जब मेरे पास पैसे हो जाएंगे, मैं तुमसे वादा करती हूं मैं तुम्हें सारी चीज़े नहीं नहीं लेकर दूंगी हाँ हाँ ममा ठीक है, अभी मैं स्कूल जा रही हूं और जब मैं स्कूल से आऊंगी, तो आप मेरे लिए मज़ेदार खाना बना देना फिर गुडिया रानो चिडिया से बाते करने के बाद स्कूल चली जाती है और रानो चिडिया अपने माल्टे वाले दरख से काफी जाद सारे माल्टे तोड़कर उन्हें जंगल में बेचने के लिए चली जाती है माल्टे ले लो माल्टे, रसीले माल्टे, मीटे माल्टे कालुकवा रानो चिडिया के पास आता है अरे अरे रानो तुम्हारी ये हालत देखकर मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस होता है तुम बिचारी महलों में रहने वाली अब रेड़ी पर आके बैट गई हो भाई बंटी भाई तो तुम्हें बहुत ज़्यादा खुश रखते थे और तुम्हारी वो बेटी कितने ज़्यादा खुलोनों के साथ खेलती थी अब तो उसके पास एक खुलोना भी नहीं है मेरे बच्चों के खुलोने पर और दूसरी चिडिया के बच्चे के खुलोने पर नजर डाल कर रखती है अरे अरे नहीं कालो भाई मेरी बेटी ऐसी बिल्कुल भी नहीं है आज तक मेरी बेटी ने मुझसे कोई खुआहिश भी नहीं की उसने मुझे कभी ये भी नहीं कहा के मम्मा मुझे गुडिया लेनी है मुझे गुडिया दिलवा दो अरे अरे कैसे कहेगी बिचारी बच्ची तुमसे तुम लोग तो हो ही इतने गरीब क्या उसे नहीं पता के तुम लोग गरीब हो उधर दूसरी तरफ गुडिया की टीचर मीनो चिडिया गुडिया से पूछती है चलो चलो सब बच्चों की फीस तो जमा हो गई लेकिन गुडिया गुडिया तुम्हारी फीस क्यों नहीं आई मैंने तुमसे कितनी बार कहा है वक्त पर फीस लेकर आ जाया करो वरना मेरी कलास में बैठने की तुमें कोई जुरूरत नहीं है टीचर जी मेरी ममा माल्टे बेचती है मेरी ममा जब माल्टों से पैसे जमा कर लेंगी तो मैं अपनी फीस अदा कर दूंगी आप फिकर ना करें मैंने कहा मेरी फीस हर महीने आ जानी चाहिए तो आ जानी चाहिए तुम्हारी मा तो दो साल में भी एक महीने की फीस अदा नहीं कर पाती और तुम इतने दिनों से बिलकुल फ्री पड़ी जा रही हो आज और अभी मेरी कलास से बाहर निकल जाओ टीचर जी बस मुझे थोड़ा सा पढ़ा दे मेरी ममा यहां पर मुझे पढ़ने के लिए भेजती है अगर आप मुझे कलास से बाहर भेज देंगी तो मैं कैसे पढ़ पाऊंगी और मुझे कैसे पता चलेगा कि आपने आगे क्या सबक दिया है ठीक है ठीक है लेकिन आखरी बार कह रही हूँ अगर कल तुमने फीस ना दी तो मेरी कलास में आने की कोई जरूरत नहीं है और चूप चाप बाहर जाकर खड़ी हो जाना शाम को गुडिया जब अपने घर वापस आती है तो वो रानो चुरिया को सारी बात बताती है ममा मेरी टीचर मुझसे फीस मांग रही थी वो कह रही थी हर महीने की यकम तारीक को फीस आ जानी चाहिए अगर कल आपने फीस ना दी तो वो मुझे कलास में बैठने नहीं देंगी बेटा मैं तुम्हारे लिए पैसे जमा कर रही हूँ और मैं तुम्हारे टीचर से भी बात कर लूँगी तुम फिकर ना करो ममा ममा टीचर मुझे बहुत ज़्यादा डाटती है सब बच्चे मुझे पर हसते हैं मुझे बहुत ज़्यादा दुख होता है बेटा फिकर ना करो मैं हूँ ना मैं तुम्हारी टीचर से जाकर बात भी कर लूँगी और तुम्हारी क्लास के बच्चों को समझा भी दूँगी कि मेरी बेटी पर कोई ना हसे अगले दिन शाम को रानो चीडिया मीनो चीडिया के घर जाती है मीनो टीचर मैं गुडिया की ममा हूँ और मैं आपसे बात करने के लिए आई हूँ हाँ हाँ बोली आपको क्या काम है मुझसे लेकिन मैं जादा वक्त नहीं दूंगी मेरे पास बहुत जादा काम पड़ा हुआ है टीचर मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं अपनी बेटी की फीस अदा कर सकूँ आप बराए महरबानी मेरी बेटी को पढ़ा दे और उसके बाद जितने अखराजात होंगे जितने पैसे आपने लेने होंगे मैं सारे जमा करके आपको दे दूंगी एक मीटे एक मीटे आप मेरी बास सुनिए क्या हमने यतीम खाना खोर रखा है कि जो आएगा उसे हम पढ़ाएंगे और मुफ्त पढ़ाएंगे हम इतनी मेहनत ऐसे ही नहीं करते सारे स्कूल के बच्चे फीस अदा करते है क्या आपकी बेटी फीस अदा नहीं कर सकती मैंने आपको अपने मजबूरी बताई है न मेरा पती बंटी चिड़ा इस दुनिया से चला गया है जब मेरी बेटी गुडिया छोटी थी लेकिन अब मैं क्या करूँ इतने जाज़ा सारे पैसे कहां से लेकर आऊ सुनिए मेरी बात सुनिए मुझे इस चीज़ से कोई फरक नहीं पढ़ता किस दुनिया से कौन चला गया है कौन यहां पर है हम स्कूल में पढ़ाते हैं हमें अपनी फीस चाहिए और मुझे किसी चीज़ से कोई काम नहीं है लेकिन प्लीज एक बार मेरी बात सुन ले आप यहां से चुप चाप चली जाएं मैंने आप से कोई बात नहीं करनी फिर अगले दिन गुडिया स्कूल जाती है तो मीनो चिरिया गुडिया पर भड़क जाती है गुडिया तुम्हारी ममा मुझे से बात करने के लिए आय थी कि मैं तुमसे फीस ना मांगू मैं क्यूं ना मांगू मैं मुफ्त में पढ़ाने के लिए आती हूँ लेकिन टीचर मैंने अपनी ममा को जब बताया तो ममा ने कहा वो टीचर से बात कर लेंगी आप प्लीज मेरी ममा को ऐसा ना कहें सुनो लड़की दस दिन की महलत देती हूँ मैं तुमको मेरी फीस मुझे जमा करवा दो लेकिन अब अब तुम्हारा बस्ता कहा है तुम्हारा बस्ता ही नजर नहीं आ रहा कलास के सारे बच्चों के पास किताबे रखने के लिए बस्ता मौजूद है ना तो तुम्हारे पास क्यों नहीं है आज तो पक्का मैं तुम्हें पढ़ाऊंगी ही नहीं जल्दी से मेरी क्लास से निकल कर बाहर दफा हो जाओ और अंदर आने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन टीचर मेरा आज का सबक साया हो जाएगा मेरी ममा मुझे कभी भी छुटी नहीं करने देती मैं कुछ नहीं जानती अब तुम स्कुल से बाहर जाकर खड़ी हो जाओ या अपने गर दफा हो जाओ मुझे इस से कोई फर्क नहीं पड़ता निकलो मेरी क्लास से बाहर सारी क्लास का महोल खराब करके रखा हुआ तुमने फिर पिचारी गुडिया अपनी टीचर से डांट खाने के बाद स्कुल के बाहर जाकर खड़ी हो जाती है अब गुडिया विचारी करे भी तो क्या टीचर क्लास में बैटने नहीं दे रही और ममा ने घर से ये कहकर बेजा है कि जाओ बेटी पढ़ कराओ तो गुडिया स्कुल के बाहर काफी देर तक खड़ी रहती है अरे अरे छुटी हो गई अब जगु भाई जब बाहर आएंगे तो मैं उनसे पूछ रूँगी कि टीचर ने आखिर कार ऐसा क्या पढ़ाया है और मैं कल सारा सबक क्यात करके भी आऊंगी जगु भाई टीचर ने क्या पढ़ाया है आप मुझे एक बार बता दें मैं सारा सबक क्यात करके आऊंगी और कल टीचर को सना कर खुश कर दूँगी तुमने शकल देखी है अपनी खुश करने वाली टीचर को नाराज कर दिया सारी कलास पे बहुत गुसा कर रही थी टीचर सिर्फ तुम्हारी वज़ा से हमारी पूरी कलास का महौल खराब हो जाता है मैं तो कहता हूँ कल से स्कूल ही ना आना लेकिन जगु भाई मैं पढ़ना चाहती हूँ और मेरी मुमा मुझे स्कूल पढ़ने के लिए बेशती है और मैं रोज स्कूल आया करूंगी बेशक टीचर मुझे पढ़ाए या ना पढ़ाए जैसी मर्जी तुम्हारी मैं तो चला और मैं तुम्हें कोई सबक नहीं बताने वाला कि आज टीचर ने क्या पढ़ाया है और कल हमने क्या याद करके आना है फिर बिचारी गुडिया चुप चाप अपने घर वापस चली जाती है हाँ बेटा गुडिया पढ़कर आ गई टीचर ने आज फीस तो नहीं मांगी होगी ना नहीं ममा टीचर ने कोई फीस नहीं मांगी और टीचर ने कहा है कि वो हमें दस दिन देती है और हमने दस दिन में अपने सारी फीस अदा करनी होगी हाँ हाँ मैं कल बात करके आई थी तुम्हारी टीचर से वैसे तो तुम्हारे टीचर अच्छी है देखो उन्होंने हमें दस दिन का टाइम तो दे दिया ममा जो लोग गरीब होते हैं क्या उन्हें कोई पसंद नहीं करता सब लोग उनसे नफरत करते हैं क्या क्या मतलब है तुम्हारा सब लोग हमसे प्यार करते हैं तो मैं ऐसी बाते क्यों कर रही हो नहीं नहीं ममा कुछ नहीं मैं पढ़ने के लिए जा रही हूँ आप मेरे लिए मज़ेदार खाना बना देना फिर गुडिया पढ़ने के लिए चली जाती है और रानो चुडिया गुडिया की टीचर को गुडिया की फीस अदा करने के लिए चली जाती है टीचर जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें दस दिन की मोहलत दे दी थी तो मैंने ये पैसे जमा कर लिये आप अपने सारे पैसे देख ले और अगर और पैसे चाहिए तो मुझे बता दे न अरे अरे ऐसी क्या लोटरी तुम्हारे हाथ में लग गई जो अब मुझे पूछ रही हो के मुझे और पैसे चाहिए या नहीं अरे अरे ये मेरी बहुत ज़्यादा मेहनत की कमाई है मैंने अपने सारे माल्टे बेच कर एक एक करकर ये पैसे जम्मा किये हैं ताके अपने बेटी की सारी फीस अदा कर दूँ लेकिन मीनोचुरिया का तो गुड़िया बिलकुल भी पसंद ना थी वो गुड़िया को कुछ भी पढ़ाना नहीं चाहती थी तो गुडिया आज मैं तुमसे एक सवाल करती हूँ क्या तुम मेरे सवाल का सही जवाब दे सकती हो येस मैं मैं आपके सारे सवाल का जवाब दे सकती हूँ आप मुझे से पूछे तो तो बताओ इनसान के हाथ में कितनी उंगलियां होती है टीचर, इनसान के हाथ में चार उंगलिया होती है शरम करो गुडिया, मुझे मालूम था कि तुम्हें मेरे सवाल का जवाब बिल्कुल भी नहीं आएगा इनसान के हाथ में चार की बजाए पांच उंगलिया होती है क्या तुमने कभी इनसान का हाथ नहीं देखा देखा है टीचर लेकिन वो एक अंगुठा होता है ना और चार उंगलियां होती है निकलो अभी और इसी वक्त मेरी क्लास से निकलो गलत जवाब देती हो पूरी क्लास को खराब कर दिया तम्हारी वज़ा से मेरी क्लास का कोई भी बच्चा पढ़ कर नहीं आता अभी और इसी वक्त निकल ज़ओ मेरी क्लास से आज फिर गुडिया स्कूल के बाहर आकर बैठ जाती है टीचर ने मुझे फिर से स्कूल से बाहर निकल दिया अब मैं कहां जाओ पिर गुरिया जंगल में जाकर एक तरफ बैठ जाती है, गुरिया को वहाँ पर एक तोटा मिलता है, तोटा गुरिया से पूछता है अरे बीटा, क्या करने के लिए आई हो यहाँ पर, अकेली क्यों बैठी हो, क्या तुम स्कूल नहीं जाती? जाती हूँ तोते अंकल जाती हूँ लेकिन मेरी टीचर रोजाना मुझे स्कूल से बाहर निकाल देती है क्योंके हम लोग गरीब है ना इसी लिए क्यों बेटा आखिर वज़ा क्या बनती है एक बार मुझे वज़ा तो बताओ मेरे पास बस्ता नहीं है जिसमें मैं किताबे रख सकूँ इसी लिए वस बेटा मेरे पास कुछ लकडियां है क्या तुम उन्हें जोड कर एक गठे में बांद कर मेरे घर ले जा सकती हो मैं तुम्हें पैसे भी दूँगा उस चीज़ के हाँ हाँ अंकल बिलकुल मैं आपकी मदद जरूर करूंगी और मुझे पैसे की कोई जरूरत नहीं है मुझे तो इसी बात की खुशी होगी ना के मैंने आपकी मदद कर दी है अरे बेटा ये हैं मेरी लकडियां अब इने तर्तीब से रखकर मेरे घर ले आना मैं अपने घर जा रहा हूँ ठीक है अंकल आप जाएं मैं आपके पीछे पीछे आ जाती हूँ इने जमा करके फिर बुडिया सारी लकडियों को एक जगा पर इकठा करती है और उन्हें ले कर तोते के घर चली जाती है शाबाश बेटा तुमने बहुत मेहनत का काम किया है और तुम्हें तुम्हारी मेहनत का फल जरूर मिलेगा अंकल मुझे आपकी मदद करके बहुत ज़्यादा खुशी हुई है बस मुझे इनाम की कोई जरूरत नहीं है अरे ये लो बेटा ये कुछ पैसे हैं अब ये पैसे अपनी ममा को दे देना आपकी ममा आपके लिए खुबसूरत बैग ले आएंगी फिर गुडिया अपनी ममा के पास जाती है और अपनी ममा को सारी बात बताती है शाबाश मेरी प्यारी बेटी आज तुमने अपनी पहली मेहनत की कमाई अपनी ममा के हाथ में रखी है मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है फिर अगले दिन गुडिया स्कूल में एक खूबसूरत बैग लेकर जाती है मीनोचिया गुडिया को ना पसंद करती थी जिसकी वज़ा से वो उसे पढ़ाना भी नहीं चाहती थी चलो चलो गुडिया मेरी कलास से निकलो मैंने कहा है ना के मेरी कलास में ना आया करो तुम्हारी वज़ा से मेरी कलास का सारा महौल खराब हो जाता है लेकिन टीचर मेरी क्या गलती है आप रोजाना मुझे बाहर निकाल देती है मेरी ममा मुझे सारी चीज़े लेकर देती है मैं पढ़ने के लिए आती हूँ ना जुबान चलाती हो टीचर के आगे टीचर के आगे जुबान चलाती हो निकल जाओ मेरी कलास से मैंने कहा अभी और इसी वक्त निकलो फिर गुडिया बिचारी दुबारा से कलास से बाहर आकर खड़ी हो जाती है मैं क्या करूँ अला ताला मेरी टीचर रोजाना मुझे बाहर निकाल देती है मैं पढ़ना चाहती हूँ मेरी ममा मुझे पढ़ने के लिए भेजती है अब मैं क्या करूँ हम लोग गरीब है बस इसी वज़ा से मेरी टीचर मुझे बाहर निकाल देती है फिर गुडिया स्कूल से सीधा नदी किनारी चली जाती है और वहाँ पर बैट कर अपने दिल की सारी बाते करती है अबू, आप हमें छोड़ कर क्यों चले गए जब से आप हमारी जिन्दगी से गए हैं हमारी जिन्दगी की सारी खुशियां ही कतम हो गई है अल्ग ताला मेरे अबू को वापस बेज़ दो मुझे अपने अबू बहुत सभा याद आते हैं क्या हुआ बच्ची क्यों रो रही हो तुम तुम्हारे रोने की अवाज मुझे बहुत सभा दुख दे रही है मुझे अपना दुख बताओ मैं तुम्हारा दुख दूर कर दूँगा मैं? मैं अपने अबू को याद कर रही थी मेरे अबू इस दुनिया में नहीं है ना बेटी परेशान ना हो मोत हर किसी की आनी होती है अब चुप हो जाओ अंकल मेरी टीचर रोजाना मुझे स्कूल से बाहर निकाल देती है मैं क्या करूँ? मैं पढ़ना चाहती हूँ ताके मैं अपने अबू की तरह एक बड़ी अफसर बन सकूँ लेकिन टीचर मुझे पढ़ाती नहीं वो कहती है हम लोग गरीब हैं बस गरीब हैं मुझे गुडिया भी लेनी है मुझे गुडिया का बहुत जादा शोक है मेरी दोस्त ने मुझे गुडिया दिखाई थी मुझे बहुत जादा पसंद आई थी शोक मैं तेरा पूरा करूंगा जा बेटी तू घर जा देख के अपने घर में इतनी जादा गुडिया दिल तेरा ये चाहेगा खेल तू उन सब से नदी ने अभी ऐसा कहा ही था कि गुडिया के घर में बहुत जादा सारी गुडिया और कुछ सोने के सिक्के आ जाते हैं अब गुडिया और रानो चिर्या बहुत जादा अमीर हो जाती है और वो एक खूब सूरत और बड़े घर में रहने लग जाती है अमीर होने के बाद अगले दिन जब गुरिया अपने स्कूल में जाती है तो मीनो चिरिया गुरिया से बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है गुरिया बेटा आपको खाने में क्या चाहिए मुझे बताओ मैं आपके लिए बर्गर मगवाद हूँ बर्गर? नहीं टीचर मैं स्कूल टाइम में बर्गर नहीं खा सकती अभी मैं पढ़ने के लिए आई हूँ ना अरे अरे बेटा पढ़ाई तो होती दहेगी तुम मेरे घर आजाया करो मैं तुम्हें पढ़ा दिया करूंगी अभी कुछ खाने पीने के लिए चलते हैं नहीं टीचर मेरी ममा मुझे पढ़ने के लिए भेजती है ना तो मैं पढ़ूंगी ही फिर गुडिया की जिन्दगी में सब कुछ पहले से भी जादा अच्छा हो जाता है और गुडिया अपनी सारी जिन्दगी अपनी ममा के साथ हसी खुशी गुजारने लग जाती है